मैं एक साधारण सा आदमी हूँ, व्यवसाय करता हूँ, रोज अपने फ्लैट से निकलता हूँ और देर रात फ्लैट में घुसता हूँ, बाहर पहरा बिठाए रखता हूँ। टीवी देखता हुआ सोचता हूँ, कश्मीर में सभी भारतीय क्यों नहीं घुस सकते? अच्छा हुआ सरकार ने 370 हटा दिया। और ये आदिवासी इलाके, ये क्या बाहरी भीतरी लगाए रहते हैं? वहाँ भी सभी भारतीय क्यों नहीं बस, क्यों बस नहीं सकते? मैं तो दलितों को जाहिल और आदिवासियों को जानवर समझता हूँ, मुस्लिम और ईसाई को देशद्रोही और इस देश से इन सब की सफाई चाहता हूँ। मैंने कभी जीवन में गांव नहीं देखे, बस्ती नहीं देखी, झुग्गियाँ नहीं देखी, जंगल नहीं देखे। मैं किसी को भी ठीक से जानता नहीं, मुट्ठी भर लोगों को जानता पहचानता हूँ जिन्हें मैं भारतीय मानता हूँ और चाहता हूँ ये भारतीय हर जगह घुसें और सारे संसाधनों पर कब्जा करें। देश हित में यही सोचता हुआ अपने फ्लैट में घुसता हूँ, बाहर पहरा बिठाए रखता हूँ। मेरे सुकून और स्वतंत्रता में दखल देने यहाँ कोई न घुस पाए, इस बात का पूरा ध्यान रखता हूँ।
क्या बात है, बहुत सुंदर,
वाह, बहुत बढ़िया,
माँ ने मुझे क्यों कभी नहीं टोका? मेरे दादाजी ने टोका, पिताजी ने टोका, सिर्फ माँ ने ही कभी किसी बात के लिए नहीं रोका। एक वही मेरे साथ है, मैं लंबे समय तक यही समझता रहा। सालों बाद एक शाम मुझे शक हुआ, कोई साथ है फिर क्यों चुप है? मैंने उससे पहली बार पूछा, माँ तुमने मुझे क्यों कभी नहीं टोका? क्या सहमत होने का अर्थ चुप रहना होता है? उसने पहली बार कुछ बोला, तुम्हारे दादा बहुत सख्त थे, उसके सामने मैंने कभी मुंह नहीं खोला। तुम्हारे पिता भी बहुत सख्त थे, उसके सामने मैंने कभी मुंह नहीं खोला। मैंने जीवन भर तुम्हें भी कुछ नहीं कहा, क्योंकि मैंने कभी भी सवाल करना ही नहीं सीखा।
क्या बात है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
बढ़िया, बहुत बढ़िया।
अब अपनी पसंद की एक कविता और सुना दें। ये मेरा लोभ जो है बढ़ता ही, चूँकि कविताओं की जिनको समझ होगी उन्हें पता होगा कि हम आ, किन लोगों के साथ बात कर रहे हैं। आ, कल को जब कोई बड़ा पुरस्कार आ, मिलना शुरू हो तो आप ये ना सोचिएगा कि ये कौन है, आप यह जानिएगा कि साहित्य आजतक के मंच पर 2022 में कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने साहित्य जगत में पूरी दुनिया में भारत का नाम किया। ये आप कहीं दर्ज कर सकते हैं और यह निश्चित रूप से यह एक दिन होगा।
बहुत शुक्रिया। कपड़ा पहनने वाले लोग।
वे जो पूरा कपड़ा पहनते हैं, पूरे कपड़े में आए और दरवाज़ा तोड़कर मेरे घर में घुस आए। मैं अपने कमरे में आधे कपड़ों में घूम रहा था। वे मुझे देखते ही बोले, अधनंगे, अविकसित, असभ्य। मैं उनसे इतना ही कहना चाहता हूँ, किसी के घर में दरवाज़ा तोड़कर घुसना असभ्य होना है। सभ्यता की बात करने से पहले बस दरवाज़ा खटखटा कर आना सीख लें।
वाह, क्या बात, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
बहुत बढ़िया।